आज मैं जा रहा हूं मारूति सुझी की सोरूम जो मेरे घर से लगभग 10 से 12 किलोमेटर की दूरी पर मौझूद है। मैंने फोन करके पता कर लिया है बहाँ पर नियो मारूति सुझी की स्विप्ट फेसलिप्ट मौझूद है। बहाँ पर आ चुका है रेट कलर की है बो गारी और उसी का रिवू भीडियो बनाने के लिए मैं बहाँ पर जा रहा हूं। तो आप इस वीडियो को देखते रहे हैं हम इस वीडियो को अभी स्टार्ट कर रहे है। तो गाईस यह सुझीप्ट फेसलिप्ट भीएक से मौडेल निव सुझीप्ट फंस से कुछ ऐसी दिखती है। और मैं आपको बता दू इस हॉट सेलिंग हैच का यही कलर सबसे ज्यादा बिखते भी है। जोकि है रेट कलर। फंट में सबसे पहले इस मौडेल में हैलोजन सेटप हेड लैंप्स दिये गये है। और इसी में आपको टार्न इंटिकेर्ट भी देखने को मिलेगा। मीडेल में नया ग्रील का इस्तेमाल हुआ है। और इस ग्रील के मीडेल में सुझी का लोगो और नीचेologies क्रोम अ रेक्रण किया गया है। इस model में कोई भी fog lamps नहीं मिलता आप चाहे तो बाहर आपना market से लगबा सकते हो या फिर showroom से भी लगबा सकते हो आप side profile में सबसे पहले इस model में Apollo brand की 14 inches का steel rims टायर का इस्तेमल किया गया है इस variant में machine cut alloy wheels नहीं मिलता सिर्फ wheel covers मिलता है आप लोग देख सकते हो इसके बाद co passenger side में body colored word beam with turn indicators और उसी के बगल में A pillar black color tape में देखने को मिलता है इसका अलबा इस variant में body colored door handles भी मिल जाते है आप चाहे तो after market से इन door handles में chrome भी लगा सकते हो B pillar और C pillar दोनों में ही black tape का इस्तेमल किया गया है और C pillar में ही पीछे की door की handle मौझूद है और हाँ guys car side से कुछ ऐसी दिखती है और इसी left side में fuel tank भी दिया गया है जिसको आप अंदर से operate कर पाऊगे मैं बता दू स्विप्ट में total 37 liter की fuel tank मिलता है और इस variant में 23.2 km का mileage भी claim किया जाता है पीछे की तरब इस new स्विप्ट में total 268 liters की boot face मिल जाती है और यहाँ नीचे 14 inches का ही spare tire दिया गया है यहाँ left side में स्विप्ट का badge और उसी के बगल में LED tail lamps मौझूद है यहाँ middle में सूजगी का chrome flatting logo मिल जाता है और नीचे bumper पे मौझूद है दो parking sensors यहाँ roof में पीछे की तरब normal roof antenna और यहाँ high mount stop lamp मिल जाता है क्योंकि यह एक VXI variant है इसलिए आपको इस car में washer नहीं मिलता defogger भी नहीं मिलता So guys आप मैं आ चुका हूँ कार के अंदर और driver side door में आप लोगों को मिल जाता है power windows आप लोग देख सकते हो यह रहा इसका grab handle यह रहा इसका door opening का handle होता है chrome plated यह रहा यह है इसका lock इसको दबाने के बाद car lock हो जाती है इसे और यहां नीचे आप लोगों को मिल जाता है bottle holder और थोई सीब जगह यहां पर आप अपने documents बगरा रख सकते हो और यहां पर आप लोगों को speaker की placement मिल जाती है और यह रहा इसका steering wheel new switch के slip का मीटर में आप लोगों को chrome plated logo मिल जाता है और आपको left side में steering mounted controls मिल जाता है आप लोग देख सकते हो volume का switch यहां पर और नीचे आप लोग call बगडर receive कर सकते है और car के right side में मिल जाता है head lamps को operate करने का lever अधर या फिर switch भी आप लोग क्या सकते हो वाइपर control करने का switch और यह रहा इसका instrument cluster आप लोग देख सकते हो new switch 2021 facelift का instrument cluster कुछ इस तरीके से दिखता है और यहां पर उपर में आप लोगों को मिल जाता है driver sun visor और इधर में आप लोगों को मिल जाता है passenger sun visor with vanity mirror driver side में आप लोगों को नहीं मिलता और यहां पर आप लोगों को यार्वक इस कार में मोजूद है उससका speaker भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है उपर में आप लोगों को रूम लाइट मिल जाता है। यह देफिये लाइट जाल गया। और OFF हो गया। और यहां पर LIKE alarm को मिल जाता है IRVM E अन्दर से इड्ज़स्ट करने के लिए। इस Car में आपjam को मिल जाता है मैनोयल AC ये रहा है इनकाногоule刷िर helps देख सकते हो और मिड्यल में नीए तोडे ऊडियो ãy कोई ही ट्सक्रीन ये जिसक्तन तोड नहीं है एक उपर आप लोग को मिल जाता है हाज़ाग लाइट का स्विच्ड और रांड सेफ में या फिराउंड डीचाइड मैं अप के नॉब्स एसी के फैंस आप लोगों को मिल जाता है यहां पर यहां पर मिल जाता है और यहां पर मिल जाता है एयन पर चोड़र है और यहां पर आप लोगों को मिल जाता है यूस्बि ओक्स का स्पोर्ट यह आप देख सकते हो और यहां पर आप लोगों को मिल जाता है 12V का power socket और यह थोड़ी सी space आपको यहां पर मिल जाता है और यह रहा cup holders आप यहां पर cup powder रत सकते हो यह रहा इसका chrome plated handbrake यह रहा इसका head lamp level अखेलियर का स्विच आप लोग यहां से हेडलम को लेफेल केडलम को एड़ेस्ट कर सकते हो और नीचे की तरफ आप लोगों को एक्सलेरेटर ब्रेक और क्लाच कीनों ही मिल जाते हैं और एक चीज बाता ना भूल गया यहां पर आप लोगों को ग्रैब हैंडल भी देखने को मिलता है और गाइस यह रहा इसका ग्लाब बॉक्स जो ग्लाब बॉक्स ही है पूल्ड ग्लाब बॉक्स नहीं है नॉर्माल ग्लाब बॉक्स है अब फ्रांट में तो कुछ बचा नहीं अब चलिए पीछे की तरब चलते हैं और बहां पार आप लोगों को क्या कुछ मिलता है आप में आप लोगों को बहुत भी दिखा दूँगा तो चलिए पीछे की तरब चलते हैं गाइज आप में आ चुका हूँ कार के पीछे की तरब और कार के पीछे की तरब पैसेंजर डोर में आप लोगों को जो भी कुछ मिलता है वो यह है आप लोग देख सकते हो यह रहा पावर उंडो आप लोग कि हां से कांट्रॉल कर सकते हो यहyan का ग्रैब हैंδर और यह रह निकलने के लिए और नीचे की तरफ भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है आप एक लीटर से बड़ी बोटल नहीं रख सकते और यह मैं इसका श्मलक का प्लेस्मेंट इसे चाहल में आप आप लोग देख पार ही होंगे मीडिल में आप लोगों का हम भी मिलेगा प्लेन नहीं मिलेगा यानि की मीडिल में जो भी बंदा बैठेगा उसको दिक्कत होगी परिशनी होगी और दूसरी तरफ जो पैसेंजर साइड डोर है वह उसके उपर भी आप लोगों को मिल जाता है और नीचे भी आप लोगों को स्पीकर का प्लेसिंग मिल जाता है मैंने आप लोगों को कार के बाहर यानिक एक्सिर्यूर कर का अंदर यानिक्चिएर जो भी था बहुत सब कुछ मैंने आप लोगों को बता दिया है अब सिर्फ एक ही चीज बांकी है बो है इस कार का engine और बो मैं आप लोगों को अब open करके दिखाने बाला हूँ लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस कार में आप लोगों को क्या का safety feature मिलेगा इस कार में आप लोगों को dual airbag मिलेगा उसके साथ-साथ आइसोफिक माउंट्स, पीटेंसोनस एंड होर्स लिमिटर सीट बेल्स, ड्राइफर और पैसेंजर सीट बेल्ट रिमाइंडर बगरा बगरा गाइस पीछे की तरफ आपको जगह थोरी कम मिलेगी मुझे परसनी हो रही थी इसलिए मैंने डाइबर सीट को आगे धकल दिया है उसके बाद बैठ कर आप लोगों के लिए वीडियो को बना रहा हो अगर आप लोग चाहो तो इस कार में पिंजन इजिली बैठ सकते है कोई दिख्कत आप लोगों को नहीं होगा तो चलिए आप इंजिन को ओपेन करके देखते हैं इंजिन में आप लोगों को क्या कुछ नया मिलता है लेकिन इंजिन को ओपेन करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस कार में अब आपको मिलेगा 1.2 लीटर 4-cylinder total engine जिसको मारूती बलेनों में इस्तिमाल किया जाता है, जो स्वीप्ट का जो पहले बाला इंजिन था उससे 7HP ज्यादा पावार जेनरेट करता है, लगभग 7HP ज्यादा पावार जेनरेट करता है, तो और का आपको बही मिलेगा 113 एनम का, और जो मालेज है बहुत भी आप साइड में देख साक्ते हो पहले के मुकाबले आप और ज्यादा मालेज खलें किया जाता है निव सूरीफ फेस्लिप में उपन करते है उन्जलेंगे वह यह अप चलिए इंजिन को भी ओपन कर करके देख लेते है तो दैधेम मौजात है 1.2 लिटर 4 सिलिंडर dual jet इंजिन जो बलेनों में इस्तिमाल किया जाता है वो ही इंजिन आपको आप स्वीप में मिला करेगी जो पहले की इंजिन के मुकाबले लगभग 7 HP ज्यादा पावर जेनरेट करता है जो है 88.50 BHP और 113 NM का ही तॉर्क तॉर्क में कोई भी बदलाब नहीं हुआ है सिर्फ पावर में बदलाब हुआ है स्वीप्ट VXI भेरिन का एक सोरुम प्राइस है 6.36 लाक रुपे अगर आप इस कार की ओन रोड प्राइस जानना चाहते हो तो मैं आप लोगों के लिए बता दू ये स्टेट तू स्टेट ध करता है मैं जहां पर रहता हूँ वहां स्वीप्ट VXI मॉडिल का ओन रोड प्राइस है 7.15 लाक रुपे तो गाईस ये था आज का पूरा वीडियो आई होप आपको आज का ये वीडियो काफी पसंद आया होगा तो वीडियो अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइ महनत लगा है इसलिए लाइक जरूर करना और चैनल पर नए होतो चैनल को साब्सक्रिप करना चलिए मिलते हैं आप से एक और आने बाले इंट्रेस्टिंग वीडियो में आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया